Hello everyone, insurance law की लास्ट क्लास में हम फायर इंश्योरेंस का चैप्टर कंप्लीट करके आ चुके थे। आज हम बात करेंगे MARINE INSURANCE के पार्ट फर्स्ट के बारे में। MARINE INSURANCE मीन्स समुद्री बीमा। जीवन बीमा हमने देखा है, अग्नि बीमा भी हम की क्लास भी हमारी हो चुकी है। इसी तरह जिस तरह जीवन बीमा होता है, अग्नि बीमा होता है, समुद्री बीमा भी होता है। इसमें से भी काफ़ी क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आते हैं। और इसके अलावा समुद्री बीमा जो है वो प्राचीनतम बीमों का, बीमों में से एक माना जाता है। मतलब सबसे पहले जैसे हम जब हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जब मैंने आपको पढ़ाया था इसका, तो बताया भी था आपको कि MARINE INSURANCE जो है उसका प्रादुर्भाव सबसे पहले हुआ था, अन्य बीमा उसके बाद में आए। ठीक है, क्षतिपूर्ति बीमा अनुबंधों में अग्नि बीमा और समुद्री बीमा को शामिल किया जाता है, और भी अन्य बीमा आते हैं जीवन बीमा को छोड़कर। जीवन बीमा इसमें नहीं आता है क्षतिपूर्ति बीमा अनुबंधों में, वो जीवन बीमा अनुबंध है। ठीक है, तो क्षतिपूर्ति बीमा अनुबंध का एक उदाहरण जीवन ये समुद्री बीमा भी है। ठीक है, समुद्री बीमा की गिनती जैसे मैंने बताया प्राचीनतम बीमों के रूप में होती है। ऐसा माना जाता है कि बीमा व्यवस्था का प्रारंभ ही समुद्री बीमा से हुआ है। एक्चुअल में प्राचीन काल में समुद्री मार्गों से जैसे व्यापार जो कर किया जाता था, भाई समुद्री मार्गों के द्वारा व्यापार किया जाता था, तो उस समय देश में जो वस्तुएं आयात निर्यात की जाती थी समुद्र के रास्ते से, उस समय चूंकि सामुद्रिक हानियाँ होने की बहुत ज़्यादा संभावना रहती थी और सामुद्रिक हानियों से सुरक्षा प्रदान करने की उस समय उस, उस, उस काल में भी अनेक विधियाँ प्रचलित थी। आज से लगभग तीन हज़ार वर्षों पूर्व राड्स और फोनेशिया ने समुद्री बीमा का प्रचलन किया था, वहाँ प्रचलन में चलते थे उन देशों में। इसी अवधि में यूनान में भी, बेबीलोनिया में भी आदि सभ्यताओं में भी समुद्री बीमा प्रचलित होने के प्रमाण मिलते हैं। समुद्री बीमा धीरे धीरे इन अन्य देशों से निकलकर अनेक देशों जैसे फ्रांस है, इंग्लैंड है, जर्मनी है, स्पेन है आदि देशों में विकसित हुआ। लगभग 1575 के आसपास इंग्लैंड में समुद्री बीमा पत्रों के पंजीयन की व्यवस्था प्रारंभ कर दी गई थी। 1601 में समुद्री बीमा विवादों के निपटारे के लिए मध्यस्थ न्यायालय की स्थापना भी वहाँ पे की थी। भारत की अगर हम बात करें तो भारत में भी ईयर 1963 में भारतीय समुद्री बीमा अधिनियम पारित किया गया। 1963 में ना भारतीय समुद्री बीमा अधिनियम यहाँ पर भी पास हुआ। इस प्रकार समुद्री बीमा की प्रथा और परंपरा बहुत प्राचीन है। आज भी आधुनिक समुद्री बीमा की कार्यशैली और क्रियाकलापों में इस ये जो प्राचीनता का जो प्रोसेस है कहीं ना कहीं हमें ये देखने को मिलता है। आज हालांकि कई बहुत विस्तारित रूप ले लिया है इसने, काफ़ी सारी सुविधाएं अवेलेबल करवाई जाने लगी है, काफ़ी सारे रूल्स रेगुलेशंस MARINE INSURANCE के साथ साथ में जुड़ गए हैं, लेकिन फिर भी ये किसकी देन है? ये प्राचीन विधि की देन है हमें। आज की क्लास में हम बात करेंगे अब इसी MARINE INSURANCE को आगे बढ़ाते हुए। सबसे पहले हम देखेंगे मीनिंग ऑफ MARINE INSURANCE, यानी कि समुद्री बीमा का अर्थ क्या, समुद्री बीमा किस प्रकार का अनुबंध है, क्या इसका अर्थ होता है, किसे कहा कहेंगे हम समुद्री बीमा, इन सब के बारे में हम जानेंगे। साथ ही हम आज की वीडियो से जानेंगे स्कोप ऑफ MARINE INSURANCE के बारे में। सो क्लास स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं समुद्री बीमा का अर्थ।
देखिए, समुद्री बीमा जो है, समुद्री बीमा एक ऐसा अनुबंध है, सबसे पहले हम इसका मीनिंग देखते हैं। समुद्री बीमा एक ऐसा अनुबंध है जिसमें बीमाकर्ता द्वारा सामुद्रिक मार्गों से होने वाले व्यवसाय में, अब यहाँ पर बीमाकर्ता कौन हुआ बच्चों? इंश्योरेंस कंपनी। कौन हुआ? इंश्योरेंस कंपनी, ठीक है। एक चीज़ और आपको ध्यान में रख लेनी है, समुद्री बीमा क्या है? क्षतिपूर्ति बीमा अनुबंध का एक रूप है, यानी कि यहाँ केवल और केवल क्षतिपूर्ति की जाती है। इन्वेस्टमेंट का जैसा जीवन बीमा में जैसे इन्वेस्टमेंट का काम था वो यहाँ पर काम नहीं है, ठीक है। समुद्री बीमा क्षतिपूर्ति अनुबंध बीमा जो है उसी का एक प्रकार है। समुद्री बीमा एक ऐसा अनुबंध है जिसमें बीमाकर्ता द्वारा यानी कि इंश्योरेंस कंपनी के द्वारा सामुद्रिक मार्गों से होने वाले व्यवसाय में जितना भी व्यवसाय, जितना भी ट्रेड और बिजनेस जो है वो सामुद्रिक मार्गों से होता है, उसमें जहाज, जहाजी माल, भाड़े मतलब उसका जो रेंट होता है, अथवा जहाज संबंधी किसी भी आंशिक या संपूर्ण ऐसी हानि की पूर्ति का वचन दिया जाता है। कहने का मतलब है फर्स्ट रोल आपका है यहाँ पे इंश्योरेंस कंपनी का। इंश्योरेंस कंपनी अपनी तरफ से प्रॉमिस करती है कि सामुद्रिक मार्गों से, मतलब जो भी मरीन वे से जो आप सामान लेकर जाएंगे, शिप जाएगा, कार्गो जाएगा, उसका रेंट है, या जहाज़ से संबंधित जो भी अन्य जो बीमा का की विषय वस्तु है, उनकी हानि की पूर्ति का इसमें वचन दिया जाता है बीमा कंपनी के द्वारा, जो कि बीमा पत्र में उल्लेखित कारणों से होती है, समुद्र में या किसी अन्य अन्य निश्चित स्थान पर। अन्य निश्चित स्थान का मतलब हुआ जो समुद्र से ही जुड़ा हुआ है, समझ में आई बात। यह सामुद्रिक जोखिमों से माल, जहाज व भाड़े को होने वाली क्षतिपूर्ति का, क्षति की पूर्ति का साधन एवं उपाय है। ध्यान रखिए, जितनी भी सामुद्रिक जोखिमें हैं, यानी कि समुद्र से होकर ट्रेड और बिजनेस करना, जो भी कार्गो को, गुड्स को, जो भी नुकसान पहुंचता है, उस नुकसान की भरपाई किस साधन के द्वारा की जाती है? सामुद्रिक बीमा के द्वारा की जाती है। क्लियर। फिर हम बात करते हैं अगर भारतीय बीमा अधिनियम 1938 की, तो भारतीय बीमा अधिनियम 1938 की जो सेक्शन 2 है उसका सबसेक्शन थर्टीन ए, उसके अनुसार समुद्री बीमा व्यवसाय में निम्नलिखित प्रकार के बीमा व्यवसाय के अनुबंध शामिल है। तो यहाँ पर जो आपका ये सेक्शन 2 का सबसेक्शन थर्टीन ए है, ये तीन प्रकार के बीमा अनुबंधों को समुद्री बीमा व्यवसाय में शामिल करता है। फर्स्ट ऑफ ऑल, किसी भी प्रकार के जलयान जिसमें उनके माल, भाड़े तथा उन जलयानों से संबंधित कोई भी अन्य हित जिनका बीमा करवाया जा सकता है का बीमा अनुबंध। मतलब किसी भी प्रकार का अगर जलयान जो कि समुद्र में जाएगा, उसमें उस जलयान के साथ साथ उसमें क्या शामिल है, उस शिप के साथ में क्या शामिल है, गुड्स भी शामिल है, ध्यान रखिए, उससे मिलने वाला भाड़ा भी शामिल है, ध्यान रखिए, तथा उन जलयानों से संबंधित कोई भी अन्य हित, कोई भी जो उसके साथ में इंटरेस्ट जुड़ा हुआ है, वो सभी सब किसमें शामिल होंगे, समुद्रिक बीमा में। उस अनुबंध का वो पार्ट है समुद्री बीमा अनुबंध का। दूसरी बात, माल के अभिवहन से संबंधित जोखिमों का बीमा चाहे उस माल का पर, परिवहन स्थल मार्ग से होता हो या जल मार्ग से, जिसमें भंडार की जोखिम या अभिवहन को अन्य ऐसी अतिरिक्त या अनुषंगी जोखिमें शामिल हो सकती है या नहीं भी। ये डिपेंड करता है बेटा, सेकंड जो आपकी ये जो कंडीशन है ये डिपेंड करती है कि कंपनियां अपनी क्या क्या शर्तें रखती है उस हिसाब से। ये बात करता है माल के ट्रांजिशन से संबंधित, मतलब माल का अभिवहन होना है। मान लीजिए अब माल समुद्र से होकर आया या कहीं से भी होकर आया हो, लेकिन वो जा जल मार्ग से जा रहा है, ठीक है। अब अगर मान लीजिए उसे स्टोर करके रखा गया है, कहा ना इसमें जोखिमों का बीमा चाहे उस माल का परिवहन स्थल मार्ग से होता हो या जल मार्ग से, मतलब वो माल उस उस स्टोर में आ, उस उस स्टॉक में रखा गया है, तो वो चाहे वो परिवहन किसी भी वे से आया हो, चाहे वो आपके स्थल मार्ग से आया हो या जल मार्ग से, उसके भंडार की जोखिम भी इसमें शामिल की जा सकती है। और उन जोखिमों के साथ जो अदर जोखिम है, जैसे माल का मान लीजिए ख़राब हो जाना या जल जाना, तो वो भी उसमें शामिल किया जा सकता है। ये डिपेंड करता है अलग अलग कंडीशंस के ऊपर। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि माल के अभिवहन से संबंधित जो जोखिमें हैं, ठीक है, माल पहुँचाया गया है उससे संबंधित जो जोखिमें हैं वो भी यहाँ पर शामिल की जा सकती है। थर्ड बात ये कहता है कि उन सभी जोखिमों का बीमा जिनका परंपरा अनुसार समुद्री बीमा पत्रों में बीमा किया जाता रहा है, यानी कि बहुत पहले से जो समुद्री बीमा पत्रों में बीमा होता रहा है, जिनको मान्यता प्राप्त है, वो सभी इसमें शामिल होंगे, ठीक है। तो इन सभी जो परिभाषाएं हैं, है ना, सीधी सी बात है, हमें क्या समझना है कि समुद्री बीमा हुआ क्या। तो समुद्रिक बीमा हमारे एक मतलब एक अनुबंध हुआ, किसके बीच में, बीमाकर्ता के बीच में और बीमित के बीच में। और कैसा अनुबंध है ये, जिसके द्वारा बीमाकर्ता बीमित को इस अनुबंध में निश्चित विधि और सीमा तक, मतलब एक पर्टिकुलर विधि और सीमा तक समुद्रिक हानियों और उसके साथ में उसकी जो सहाय अन्य हानियाँ हैं, अनुषंगिक हानियाँ जो उस समुद्री हानि से जुड़ी हुई है, उनकी पूर्ति का वचन देता है। तो इस प्रकार ये भी एक अनुभव, ये सॉरी अनुबंध हो गया इंश्योरेंस कंपनी एंड इंश्योर्ड के बीच में, किस चीज़ को लेकर, समुद्री जो जोखिमें हैं उनसे संबंधित। क्लियर हो गई बात। अब देखिए, अगर हम जितनी भी परिभाषाएं वगैरह हम पढ़े हैं, अगर हम उनको कंक्लूड करते हैं तो ये निष्कर्ष हमारे सामने निकल कर आता है कि समुद्री बीमा सामुद्रिक जोखिमों से रक्षा का एक ऐसा अनुबंध है जिसमें बीमाकर्ता बीमित को एक निश्चित प्रतिफल के बदले किसी जहाज, अब प्रतिफल तो क्या हो गया उसका प्रीमियम का अमाउंट, क्लियर, उस प्रतिफल के बदले किसी जहाज, उसके माल, भाड़े तथा अन्य जो भी अनुषंगी हानि, अनुषंगी हानि का मतलब होता है बेटा जो उसके साथ में जुड़ी हुई है, उनकी पूर्ति का वचन देता है। तो किसी विशिष्ट सामुद्रिक यात्रा जो किसी विशिष्ट सामुद्रिक यात्रा तथा अवधि के भीतर उत्पन्न हो सकती है। या भी आप पर्टिकुलर होता है कि जैसे फॉर एग्जांपल मैंने, मतलब वैसे तो अधिक नॉर्मली एक साल का होता है, उससे ज़्यादा का नहीं होगा, ठीक है ना। तो नॉर्मली किसी पर्टिकुलर टाइम में, जैसे फॉर एग्जांपल मैंने छः महीने का करवाया, तो इन छः महीनों के टाइम में मैं कितनी बार समुद्र से होकर अपना माल लेकर गए या कितनी बार मैंने समुद्र से अपना माल भेजा, तो उस छः महीने की अवधि के लिए करवाया है, तो उस छः महीने की अवधि में अगर कोई जोखिम होता है तो इंश्योरेंस कंपनी उसकी भरपाई करेगी। क्लियर हो गई बात। तो <coughs> <coughs> सॉरी <coughs> तो ये था हमारा समुद्री बीमा का मीनिंग कि समुद्री बीमा से हम क्या समझते हैं। अब हम बात करेंगे स्कोप ऑफ MARINE INSURANCE की कि समुद्री बीमा का जो क्षेत्र है वो क्या होगा। तो देखिए, समुद्री बीमा के अंतर्गत बीमाकर्ता विभिन्न बीमित विषय वस्तुओं को विभिन्न सामुद्रिक जोखिमों से होने वाली हानि की पूर्ति का दायित्व उठाता है। मतलब हानियों का तो कोई लिमिटेशन नहीं है कि समुद्री जोखिमें कौन कौन सी हो सकती है, इसलिए ज़रूरी है कि स्कोप को डिफाइन किया जाए। क्लियर हुई बात? स्कोप को इसलिए बताया जाता है किसी भी चीज़ का कि नहीं तो फिर अगर स्कोप नहीं बताया जाएगा तो मतलब अनलिमिटेड रिस्क के अनलिमिटेड जो रिस्क अराइज होंगे इन द फ्यूचर, तो उसके लिए इंश्योरेंस कंपनी लायबल थोड़ी होगी। इसीलिए यहाँ पर स्कोप बताया जाता है कि कहाँ तक एक लिमिटेड एरिया आपका डिटरमाइन कर दिया जाता है कि इस पर्टिकुलर एरिया तक इंश्योरेंस कंपनी लायबल होगी, इसके बाहर नहीं होगी। क्लियर? तो यहाँ पर हम लोग स्कोप ऑफ MARINE INSURANCE को दो पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ते हैं। फर्स्ट पार्ट है आपका समुद्री बीमा की विषय वस्तु की दृष्टि से, यानी कि सब्जेक्ट मैटर के दृष्टि से क्या-क्या चीज़ें MARINE INSURANCE में शामिल है। दूसरी चीज़ है समुद्री बीमा में संवर्त जोखिम है, मतलब जो ऑलरेडी कवर्ड है, रिस्क कवर्ड और इंश्योर्ड इन MARINE INSURANCE, मतलब ऑलरेडी उसमें शामिल कौन-कौन से रिस्क जो है वो उसमें कवर की जाएगी। क्लियर? तो आज की क्लास में हम इसका फर्स्ट पार्ट देखेंगे जो बात करेगा समुद्री बीमा की विषय वस्तु के संबंध में, ठीक है ना, कि कौन-कौन से सब्जेक्ट मैटर इसमें शामिल होंगे। फर्स्ट हम बात करते हैं कि समुद्री बीमा की विषय वस्तु से तात्पर्य यह है कि समुद्री बीमा किन विषयों की जोखिमों के प्रति करवाया जाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि समुद्री बीमा किन-किन पर लागू होगा, है ना, किन विषय वस्तु पर लागू होगा। ये इजी तरीके से समझने के लिए आप इतना समझ लो कि विषय वस्तु का मतलब हुआ वो विषय वस्तु जिस पर कि समुद्री बीमा, जिसका समुद्री बीमा करवाया जा सकता है। समुद्री बीमा मुख्य रूप से चार विषयों की जोखिमों पर करवाया जाता है, ध्यान रखिए। कौन कौन से हुए वो चार आपका? कार्गो, शिप, आपके फ्रेट और आपकी लायबिलिटी। ठीक है, कार्गो, शिप, फ्रेट और लायबिलिटी, ये चार चीजें हुई आपकी। फर्स्ट हम बात करेंगे माल यानी कि कार्गो के बारे में। समुद्री बीमा में माल सबसे महत्वपूर्ण विषय वस्तु, ये बहुत इंपॉर्टेंट है MARINE INSURANCE के लिए। समुद्री मार्गों से होने वाले व्यापार में माल जलयान अर्थात जहाजों में लादकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेजा जाता है। ये तो बात है। क्या भेजेंगे? गुड्स भेजेंगे। उन गुड्स, यहाँ पर इसे गुड्स ना कहकर कार्गो कहेंगे, आप इसे गुड्स भी कह सकते हैं। माल भेजा जाता है जहाजों में लादकर, तो सबसे इंपॉर्टेंट तो वही है। समुद्री बीमा में निम्न सभी प्रकार के माल का बीमा किया जाता है। देखिए कौन कौन से माल का बीमा किया जाता है? आयात निर्यात संबंधी माल, तटीय बंदरगाहों के बीच जल परिवहन द्वारा जाने वाला माल, जो एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह के बीच जल परिवहन से माल जाता है ना वो। थर्ड, रेल, सड़क तथा अन्य परिवहन साधनों द्वारा भेजा जाने वाला माल।
इसके अलावा आंतरिक जल मार्गों में बजड़ों, नावों, स्टीमर्स जो होते हैं ना आदि द्वारा जाने वाला माल, ठीक है ना, जो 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 छोटी छोटी नावों द्वारा, स्टीमर्स के द्वारा पहुंचाया जाता है, वो माल भी यहाँ पर कवर किया जा सकता है, माल की डेफिनेशन में आता है। और जब वो पर्टिकुलर जो गुड्स है वो अगर माल की इस डेफिनेशन में आती है, यहाँ जो डिफाइंड कैटेगरीज है इनमें शामिल है, तो सीधी सी बात है कि उनका समुद्री बीमा करवाया जा सकता है। क्लियर। समुद्री यात्रा में जाने वाले माल को कई जोखिमों का सामना करना पड़ता है, ये तो आप ये तो पता है हमें। इन जोखिमों में से कुछ जोखिमों से सुरक्षा प्रदान करने का दायित्व तो जहाजी कंपनी स्वयं वहन कर लेती है, ठीक है ना। ऐसी हानियों तथा जोखिमों का उल्लेख जहाजी बिल्टी में वो कर देती है कि, कि, कि भाई ये पार्टिकुलर जोखिम में हो जाएगी तो इसके लिए हम हर्जाना देंगे, ये तो वो कर लेती है। ऐसी हानियों तथा जोखिमों का उल्लेख जहाजी बिल्टी में कर दिया जाता है, किंतु अधिकांश जोखिमों के प्रति मालवाहक दायी नहीं होते, ठीक है ना। जैसे कि मान लीजिए नेविगेशन में जहाज के कप्तान की असावधानी के कारण कोई काम हो गया, अचानक से आग लगने के कारण हो गया, समुद्री मार्गों का संकट हो गया, कोई दैवीय घटना हो, अचानक से मान लीजिए समुद्र में तूफान आ गया, युद्ध जोखिम आदि, मतलब ऐसी चीज़ें जिनके बारे में सोचा नहीं जा सकता, पहले से जिनके बारे में अनुमान नहीं लगाया जा सकता, अचानक जो जो जोखिम हो जाए, जैसे समुद्र में अचानक तूफान का आ जाना, तो ऐसे में क्या होगा? तो इसके लिए जहाज का मालिक दायी, मालवाहक जो होगा वो दायी नहीं होता। ऐसी जोखिमों का बीमा करवा लेना ही सुरक्षा का एक साधन है, एक उपाय है। तो ऐसी जोखिमों का बीमा करवाकर माल की क्षति से सुरक्षा की जा सकती है। क्लियर हो गई बात? तो हमने क्या देखा इस वाली स्लाइड में कि यहाँ पर माल की डेफिनेशन में क्या-क्या शामिल होगा और साथ के साथ किस प्रकार के जोखिमों का बीमा करवाया जा सकता है। अब हम बात करते हैं सेकंड टॉपिक की। सेकंड टॉपिक है या सेकंड जो विषय वस्तु थी हमारी वो है शिप और वेजल, जहाज या जलयान। जहाज समुद्री यात्रा की एक मूल्यवान संपत्ति है जिसके समुद्री परिवहन में क्षतिग्रस्त हो जाने की जोखिम बनी ही रहती है। भाई जहाज, अभी हमने देखा था कार्गो, कार्गो क्या था? जहाज में लाद के ले जाए जाने वाला माल। अब हम बात कर रहे हैं शिप, जहाज की, जिसमें माल है। तो जहाज को भी नुकसान होने की काफ़ी संभावनाएं रहती है समुद्री मार्ग में, इसलिए जलयान का बीमा करवाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। ठीक है, जलयान का बीमा करवाना बहुत ज़रूरी हो जाता है। सो समुद्री बीमा के संदर्भ में जहाज से आशय क्या है? जहाज से आशय है किसी भी ऐसे जलयान से जो नेविगेशन में प्रयुक्त होता है, नौचालन में प्रयुक्त होता है। आप किसी भी तरीके के जहाज हो, छोटी बोट हो, मतलब कहने का मतलब है खाली, देखिए अब इसमें क्या क्या शामिल होगा, जैसे माल को, मतलब माल को एक स्थान से दूसरे स्थान पर पहुंचाए जाने वाले सभी चीज़ें इसमें शामिल है। देखिए जहाज बीमा के अंतर्गत केवल खाली जहाज का बीमा शामिल नहीं है, ध्यान रखिए, वरन इसमें खाली जहाज के साथ साथ उसकी सामग्री, कोई स्टोरेज, कोई रसद, मतलब कोई सामान जो उसमें रखा हो, बनावट, जहाज की मशीनें हो, कोयला हो, जहाज का इंजन हो, बॉयलर हो, जो उसकी फिटिंग्स है और अन्य जो भी सामान है वो सब शामिल होते हैं। केवल खाली जहाज का बीमा इसमें नहीं होता। बड़े जहाजी कंपनियां पूरे जहाजी बेड़े के लिए केवल एक ही बीमा पत्र ले लेती है, जिसे फ्लीट इंश्योरेंस या बेड़े का बीमा कहा जाता है।
जहाज का बीमा प्राय वार्षिक ही किया जाता है जनरली, है ना, जैसे मैंने अभी आपको बताया था पहले। कभी कभी ये किसी विशेष यात्रा के लिए भी करवाया जा सकता है, कि किसी पर्टिकुलर टाइम ऑफ पीरियड के लिए, थोड़े से पीरियड के लिए भी करवाया जा सकता है। फॉर एग्जांपल एक कुछ विशेष सामान जा रहा है, मान लीजिए कोई जिसे जोखिम होने की ज़्यादा संभावना है पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए, तो उसके लिए भी करवाया जा सकता है, ठीक है ना। तो इस तरह से जो है जहाज़ का बीमा करवाया जाता है। थर्ड हम विषय वस्तु की बात करें तो तीसरी विषय वस्तु है हमारा फ्राइट, भाड़ा। व्यापारिक जहाज परिवहन सेवा प्रदान करके भाड़ा अर्जित करने का उद्देश्य रखते हैं, ये तो सीधी सी बात है। और अगर मान लीजिए जहाज को नुकसान है या माल को ही नुकसान है तो भाड़े का भी नुकसान होगा, तो सीधी सी बात है कि क्यों ना भाड़े का भी बीमा करवा लिया जाए, ये भी ज़रूरी है। उसी के लिए तो सब कुछ कर रहे हैं, ये उसी के लिए तो इतना माल आ रहा है जा रहा है, एक्सपोर्ट करने वाला व्यक्ति, एक्सपोर्टर जो है अपना माल एक्सपोर्ट कर रहा है, इम्पोर्टर माल इम्पोर्ट कर रहा है, ठीक है। तो व्यापारिक जहाज परिवहन सेवा प्रदान करके भाड़ा अर्जित करने का उद्देश्य रखते हैं, सीधी सी बात है। तो जहाज के भाड़े का भुगतान माल के गंतव्य स्थल पर पहुंचने अथवा अग्रिम रूप से किया जाता है। अब जहाज के भाड़े का जो भुगतान होता है, या तो वो माल जब गंतव्य स्थल पर पहुंच जाता है, डेस्टिनेशन पर पहुंच जाता है तब किया जाता है, या फिर एडवांस के रूप में पहले भी किया जा सकता है। यदि समुद्री जोखिमों के कारण माल गंतव्य स्थल स्थल तक नहीं पहुंच पाता, मान लीजिए कि समुद्री जोखिमों के कारण माल जो है वो डेस्टिनेशन पर <coughs> नहीं पहुंच पाया है <coughs> सॉरी, तो <coughs> तो जहाज के मालिक को भाड़े की हानि हो जाती है। सीधी सी बात है, अगर माल डेस्टिनेशन पर नहीं पहुंचेगा तो जहाज के मालिक को किराया किससे मिलेगा? तो ऐसी दशा में जहाज का मालिक क्या करता है, स्वयं इस फ्लाइट का बीमा करवाकर भाड़े को सुरक्षित कर सकता है। खुद ही जो है फ्लाइट का बीमा करवा लेता है और उससे उसका फ्लाइट सुरक्षित हो जाता है। इसे फ्लाइट इंश्योरेंस कहा जाता है। किंतु यदि व्यापारी जहाज का भाड़ा अग्रिम रूप से चुका देता है, मान लीजिए कि उसको एडवांस में मिल गया, तो माल की हानि के साथ ही उसे भाड़े की हानि भी होगी। अतः माल का स्वामी अब बताएं क्या करेगा? कहने का मतलब है यदि व्यापारी जो है वो जहाज का भाड़ा उसने पहले से ही चुका दिया, ठीक है, तो माल की हानि के साथ ही उसे भाड़े की हानि भी हो गई, दो चीज़ों की हो गई ना उसको तो। अतः माल का स्वामी क्या करेगा, भाड़े का पृथक बीमा न करवाकर माल के मूल्य में ही भाड़े की राशि जोड़ देता है। इससे उसके अग्रिम चुकाए गए भाड़े की सुरक्षा हो जाती है, ठीक है। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट बात है, ये सब्जेक्ट मैटर हुआ हमारा फ्लाइट भी। फोर्थ हम बात करेंगे, एक मिनट, हाँ, फोर्थ हम बात करेंगे दायित्व के बारे में, लायबिलिटी के बारे में। समुद्री बीमा की एक विषय वस्तु है, दायित्व भी है, ध्यान रखिए, जो समुद्री जोखिमों के कारण अनेक प्रकार से उत्पन्न हो सकते हैं तथा जिससे हानि हो सकती है, ठीक है। तो यहाँ पर लायबिलिटी भी अराइज होती है कई प्रकार की। ये दायित्व जहाज के स्वामी के ऊपर तृतीय पक्षकारों के प्रति आ सकते हैं। जहाज का जो मालिक है वो थर्ड पार्टीज़ के लिए लायबल हो सकता है, यानी कि हम जिस लायबिलिटी की बात कर रहे हैं यहाँ पर MARINE INSURANCE के स्कोप के तहत, वहाँ पर जो लायबिलिटी जहाज के स्वामी के राइज होती है वो किसके प्रति होती है, थर्ड पार्टीज़ के प्रति। फॉर एग्जाम्पल, यदि एक जहाज किसी दूसरे जहाज से टकरा जाता है, या किसी बंदरगाह को वो क्षतिग्रस्त कर देता है। मान लीजिए एक जहाज है, दूसरा जहाज जा, जा रहा है, दोनों टकरा गए आपस में, या मान लीजिए जहाज वहाँ से बिल्कुल एकदम पोर्ट पर जाकर बंदरगाह से टकरा गया तो वो भी क्षतिग्रस्त हो गया। तो जहाज का मालिक किसके प्रति लायबल होगा बताइए? तीसरे पक्षकार के प्रति होगा कि नहीं होगा? जिस जहाज, एक जहाज की जिसकी गलती थी, दूसरे जहाज से वो टकराया, तो पहले जहाज का मालिक जिसकी गलती है वो दूसरे जहाज के वाले के लिए लायबल होगा ना, तो हुआ थर्ड पार्टी के लिए लायबिलिटी। इसी तरह अगर बंदरगाह को क्षतिग्रस्त कर दोगे तो भी थर्ड पार्टी के लिए लायबिलिटी हुई। तो ऐसी दशा में तीसरे पक्षकार के प्रति जो उत्पन्न होने वाले दायित्व है उनका भी बीमा करवा लिया जाता है। देखिए जोखिमें कहकर तो आती नहीं है, ये संभावनाएं हैं, ठीक है। तो जब संभावना बहुत ज़्यादा ये है कि भाई हो सकता है कि जलमार्ग में जहाज़ टकरा जाए आपस में या फिर कहीं नुकसान हो जाए किसी प्रकार का, तो लायबिलिटी इंश्योरेंस भी जनरली करवा लिया जाता है सेफ्टी के लिए। जिनका जैसे ये वही जिनका जैसे आम एक्सपोर्ट करने का निरंतर काम है, रेगुलर जो एक्सपोर्ट करते रहते हैं, इंपोर्ट करते रहते हैं, वो लोग ये इंश्योरेंस, लायबिलिटी का भी इंश्योरेंस करवाते हैं। क्लियर हुई बात? तो आज की क्लास में हमने सब्जेक्ट मैटर में चार चीज़ें पढ़ी। स्कोप ऑफ MARINE INSURANCE पर हम डिस्कशन कर रहे थे, सब्जेक्ट मैटर हमने पढ़ा, समुद्री बीमा की विषय वस्तु से संबंधित जो बातें थी हमने देखी, चार थी आपकी, चारों मैंने बताई आपको। नेक्स्ट क्लास में हम इसका सेकंड पार्ट देखेंगे जिसमें हम बात करेंगे समुद्री बीमा में जो रिस्क कवर होते हैं, जो शामिल जोखिमें हैं उनके बारे में, ठीक है। तो आज के क्लास में इतना ही, अगले क्लास में मिलते हैं हम। Thank you all of you.